Welcome to step up IAS. स्वागत है आप सभी लोगों का सिविल सेवा की तैयारी में सबसे अधिक महत्वपूर्ण, सर्वाधिक अंकदायी but highly ignored section of this preparation, the case study. तो आइए देखते हैं कि आज हमारे पास कौन सी Case Study है। हमारी जो Case Study है वो ये है कि आप एक फुटपाथ के बगल से गुजर रहे हैं, क्राउडेड मार्केट है, एक व्यक्ति फुटपाथ पर अनकॉन्शियस होकर पड़ा हुआ है, घायल लग रहा है, सिर पर चोट लगी हुई है। जो भी लोग बगल से गुजर रहे हैं इग्नोर करते हुए चले जा रहे हैं, कोई उस व्यक्ति की तरफ देख तक नहीं रहा है। जब आप उस व्यक्ति के पास जाते हैं तो आप देखते हैं कि वह व्यक्ति कुछ बुदबुदा रहा है, शायद वो तकलीफ में है। जब आप उसके नजदीक जाते हैं तो आपको महसूस होता है कि उस व्यक्ति को काफी दर्द है, लेकिन उसके पास से अल्कोहल की बदबू आती है। इस सिचुएशन में आप क्या करेंगे? एक्सप्लेन करना है क्यों, 200 शब्दों में। इन बातों का ध्यान रखना है। कभी भी आपको एज ह्यूमन बीइंग अपनी ड्यूटी को नहीं भूलना है, कभी भी एथिक्स को पीछे नहीं छोड़ना है, पब्लिक इंटरेस्ट को ध्यान में रखना है, शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म दोनों सॉल्यूशन आपको सुझाने हैं। देखिए, ऐसी सिचुएशन में सबसे पहले तो आपको यह देखना चाहिए कि वो व्यक्ति तकलीफ में है और आपको उसकी मदद करनी है। वो व्यक्ति शराब पीकर तकलीफ में है या फिर बिना शराब पिए हुए तकलीफ में है, ये बात मैटर नहीं करती। जो एक डॉक्ट्रीन है निष्काम कर्म का, वो आपको ये बताता है कि आप अपनी ड्यूटीज को परफॉर्म करेंगे किसी भी प्रीजुडाइज से अपने आप को डिस्पैच करके। अब कोई व्यक्ति अल्कोहल का कंजम्पशन किए हुए है, महज इस आधार पर अगर वो तकलीफ में है उसकी मदद ना की जाए, इसे ना तो लॉजिकल कहा जा सकता है और ना ही इथिकल। अभी एट प्रेजेंट जो सबसे बड़ा कारण आपके लिए होना चाहिए, जो सबसे बड़ी ड्यूटी आपकी होनी चाहिए, वो ये होनी चाहिए कि वह व्यक्ति भी इंसान है, वो तकलीफ में है और आपको उसकी मदद करनी है। यही एक फंडामेंटल टीनेट होता है किसी भी सोसाइटी में कोऑपरेशन का। महात्मा गांधी ने भी कहा था कि हमें पाप से नफरत करनी चाहिए, ना कि पापी से। हमें शराब से नफरत करनी चाहिए, ना कि शराबी से। शराब एक बुरी चीज है, इसका मतलब ये नहीं कि किसी व्यक्ति ने शराब का कंजम्पशन किया है तो हम उसकी मदद नहीं करेंगे। सबसे पहले तो अपने स्टांस को जस्टिफाई करिए कुछ ऐसी बातें करते हुए। इसके बाद आप अपने कोर्स ऑफ एक्शंस को बताइए कि आप लोकल एम्बुलेंस को कॉल करेंगे। सबसे पहले तो आप उस व्यक्ति को फर्स्ट एड प्रोवाइड करेंगे क्योंकि उस व्यक्ति के सिर में चोट लगी हुई है। आप उसके रिलेटिव्स को कांटेक्ट करने का प्रयास करेंगे अगर उस व्यक्ति के पास मोबाइल है तो, या फिर अदर सोर्सेस से। आप उसे हॉस्पिटल में एडमिट करेंगे और साथ ही पुलिस को भी इंसिडेंट की जानकारी देंगे। लॉन्ग टर्म मेजर क्या होगा? मैं कहता हूं ना, लॉन्ग टर्म भी आपको सोल्यूशन देना है। लॉन्ग टर्म मेजर ये होगा कि आप पता करिए कि आखिर इंजरी का कारण क्या है। हो सकता है रोड एक्सीडेंट हुआ हो। अगर रोड एक्सीडेंट होता है तो रोड सेफ्टी के कंप्लायंस को भी देखने की आवश्यकता है और भी जो अप्रोप्रिएट कंसर्न्स हैं उनको एड्रेस किया जाना चाहिए।